जय हिंद साथियों, मैं छोटू प्रजापति फिर से आप सबका स्वागत करता हूँ। और आज जो है हम लोग क्लास टेन का एक्सरसाइज 7.1 क्वेश्चन नंबर टू में ये क्वेश्चन जो है फिर से कर रहा हूँ, क्योंकि उसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, है ना। उसमें बारह सौ छियानवे की जगह ग्यारह सौ छियानवे लिखा गया था, जिसके चलते आंसर तो हम लिख दिए थे, है ना, पता नहीं, लेकिन वो गलत था, हम देखे थे। ठीक, तो चलिए आ जाइए, है ना, स्टार्ट करते हैं इसको फिर से। क्वेश्चन क्या बोला, पहले क्वेश्चन आप समझ लीजिए, है ना। क्वेश्चन बोला है आपको डिस्टेंस फाइंड करना है, है ना, दो पॉइंट के बीच जो आपको दिया हुआ है दोनों पॉइंट, है ना, मतलब कोई दो पॉइंट है, ठीक, एक का वैल्यू दिया है जीरो जीरो, मान लीजिए इसको पी, एक है क्यू, है ना, और दूसरा का वैल्यू दिया है कितना, थर्टी सिक्स और फिफ्टीन, ठीक। तो यहाँ इनका बीच का दूरी यहाँ से निकालना है, ठीक। तो हम माने यहाँ पर ये हो जाएगा आपका एक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा आपका x two y two, clear. तो आपको यहाँ लिखना है, दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, एक्स वन आपको दिया है जीरो, है ना, और वाई वन भी आपको दिया है जीरो, एक्स टू आपको दिया है वहाँ थर्टी सिक्स, यहाँ देखिए एक्स टू थर्टी सिक्स और वाई टू फिफ्टीन, ठीक। अच्छा एक चीज़ और, जब भी आपका पॉइंट जीरो जीरो दिया रहेगा, है ना, तो उसका क्या है हो जाएगा, ये ओरिजिन है, ओरिजिन मतलब मूल बिंदु है, ठीक, ओरिजिन मतलब मूल बिंदु वही तो है, तभी तो उसका वैल्यू, उसी का वैल्यू तो जीरो होता है, ठीक। इतना तो समझ गए, चले आगे, चलिए तो हम लोग यूज करेंगे डिस्टेंस फॉर्मूला। क्या है सर डिस्टेंस फॉर्मूला, किसका डिस्टेंस, पी क्यू का, तो under root x two minus x one, इसको आप कैसे भी लिख सकते हैं, x one minus x two भी लिख सकते हैं, क्यों, क्योंकि माइनस में भी आएगा तो स्क्वायर हो जाएगा तो प्लस हो जाएगा, ठीक, plus y two minus y one. तो आपको टेंशन लेने का जरूरी है नहीं, सिर्फ यहाँ देखिएगा कि ब्रैकेट में माइनस रहता है और ब्रैकेट के बाहर प्लस, ठीक। एक्स टू कितना है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, एक्स टू कितना है देखिए thirty six minus x one कितना है जीरो, इसको हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं, है ना, क्या है डायरेक्ट कि एक्स टू का स्क्वायर प्लस वाई टू का स्क्वायर डायरेक्ट आता है, ठीक। उसका लिए आपको क्योंकि जीरो जोड़िए या घटाइए कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक। वाई टू आपको दिया है देखिए फिफ्टीन माइनस वाई वन दिया है आपको जीरो, ठीक, तो यहाँ से आप सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका आ जाएगा थर्टी सिक्स का स्क्वायर प्लस फिफ्टीन का स्क्वायर। ठीक, नीचे शायद दिख रहा होगा, देख लेते हैं एक स्टेप और। तो यहाँ थर्टी सिक्स का जो स्क्वायर कीजिएगा तो आपका बारह सौ छियानवे आ जाएगा। हम ग्यारह सौ छियानवे का लिख दिए थे, अब पंद्रह का आ जाएगा दो सौ पच्चीस। ठीक, थोड़ा सा इधर भी चल लेते हैं, बारह सौ छियानवे और दो सौ पच्चीस तो आपका कितना हो जाएगा पंद्रह सौ छियानवे। एक बार जोड़ लेते हैं फिर गलती ना हो जाए, है ना। पंद्रह के पाँच हाथ में एक, नौ दस ग्यारह के एक, नहीं नौ पाँच, अच्छा थोड़ा सा रुकिए हम जोड़ लेते हैं, ठीक, गलती हो जाएगा नहीं तो। नौ छः पाँच ग्यारह का एक, हाथ में एक, है ना, दस और दो बारह के दो हाथ में एक, तीन दो पाँच, है ना, और यहाँ पर एक है ही, तो आपका पंद्रह सौ इक्कीस आएगा शायद, है ना, बारह तेरह चौदह, हाँ पंद्रह सौ इक्कीस आएगा। गलती हो ना जाए इसीलिए हम जोड़ लिए, क्यों, क्योंकि फिर से लिख दिए थे। तो आपको यहाँ पर कैलकुलेशन करके ही लिखना है। तो आप जब निकालिएगा तो लास्ट डिजिट वन है, तो लास्ट डिजिट जब वन रहे तो उसका जब हम रूट निकालेंगे तो कोई ऐसा नंबर निकलेगा जिसका लास्ट डिजिट नाइन होगा। क्यों? क्योंकि नवे नवे इक्यासी, तभी तो वन आएगा ना, तो नाइन लास्ट में है, ठीक, उन्नीस होगा नहीं, है ना, और तीस होगा, उनतीस होगा नहीं। क्यों? क्योंकि तीस को, तीस का जो हम लोग करेंगे स्क्वायर रूट मैंने इंटू करेंगे तो तीस इंटू तीस तो नौ सौ हो जाएगा ना, तो नौ सौ का रूट निकलता है तीस, तो उनतीस तो होगा नहीं क्योंकि नौ सौ से ज़्यादा है, तो आपका सीधा सीधी हो जाएगा उनचालीस, और लास्ट में आप लिख दीजिएगा यूनिट। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको जो है वैल्यू नहीं दिया है सेंटीमीटर मीटर, इसलिए आपको लिखना है क्या यूनिट, है ना। एक बार आप देख लीजिए आपको समझ आया कि नहीं, उसका बाद हम क्लास को एंड करते हैं। चलिए, आशा करते हैं आपको ये क्लास अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा होगा तो क्लास को जो है लाइक ज़रूर कीजिएगा, है ना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबको नमस्कार, जय हिंद।